सभी को मेरा नमस्कार दिख्षा प्लाटफर्म के माध्यम से निस्ठा ट्रेनिंग सेकंडरी प्रारम हो जा रही है एक अगस्त 2021 से इससे पहले कि यह ट्रेनिंग प्लाटफर्म में करना अनिवार्या है जिस हेतु मैं आपके सामने इसकी जानकारी प्रस्तुत कर रहा हूं प्लाटफर्म में लॉग इन करेंगे दिख्षार.gov.in से इसके बाद आपके सामने option आएगा explore दिख्षा आपने इस पर क्लिक करना है इसके बाद आपको एक option मिलेगा explore दिख्षा आपने इस पर क्लिक करना है आपने अपना role select करना है as a teacher click करने के बाद continue फिर आपको यहां पर एक option आएगा guest आपने login करना है यहां पर आपने अभी तक अपने को register नहीं किया है इसलिए आप register here करेंगे अपने पुरी जानकारी की या आप अपने gmail id से इसमें login कर सकते हैं वो सबसे आसान तरीका है आपके दिख्षा login करने का तो मैं यहां आपको email या mobile number से अपना login करके बताना चाहरा हूं कि registration कैसे करना है तो आप यहां पर क्लिक करेंगे पहली बार register करने के तिए आपने यहां अपने date of birth year select करना है अब इसमें OTP आएगा आप यहां अपनो OTP submit करेंगे आप यहां पर आपने मोबाइल अमबर लिखना है आप यह पास्वाड इंटी कीजिए और यहां login यह अप्रोसर से हैं आपके फर्स्ट लॉग अटाइम पूस्ट प्रेशिचेशन करने की कि यह देखिए लॉग इन करने पर आजे टीचर आया आपका इसको कंटिन्यू किजिए यहां पर इनका नाम आया है टीचर आया है स्टेट स्लेक्ट करना है आपने उत्राखन डिस्टिक आपका वर्किंग प्लेस का डिस्टिक आएगा जहां आप भी बी कार्य रथ है सब्मिट उसके बाद एक आइकन दिखरा होगा आपको यहां पर यह प्रोफाइल शो हो जाएगी यह दिखाई अगर आपने प्रोफाइल पर क्लिक करना है यह इनके दिख्षा आईडी जनरेट हो गई है यह आपने अपने पास सम्हाल कर रखना है और इसका पासवर्ट भी जिससे आप दिख्षा में बारबार लॉग इन करेंगे इसमें एडिट ऑप्शन यह हो चुका है अब यह आगर पुछेगा आप अपना जो डाटा है वो स्टेट के साथ शेयर करेंगे तो आपने प्रोफाइल में क्लिक करना है अब यहाँ पर एडिट देखिए यहाँ पर अभी इनकी जानकारी कुछ नहीं है तो आपने एडिट पर क्लिक करना है उसके बाद आपने इसमें बोर्ट सेलेक्ट करना है स्टेट बोर्ड उत्राखंड यह आपने स्लेक्ट करना है उसके बाद आपका जो मेडियम रहेगा पीचिंग का वह आपने हिंदी इंग्रिश जो भी आप जिसमें पढ़ाते हैं वो स्लेक्ट करने क्लास आप यह ध्यान रखेगा एल्टी एसिस्टेंट टीचर एल्टी क्लास नाइन और टैन चूज करेंगे और लेक्ट्टर अधर पर चूज करेंगे सब्जेक्ट कि सब्मिट इसके बाद यह आपका रेजिस्ट्रेशन कंप्लीट हो जाएगा इसके बाद आपने ध्यान रखना है जब आपको किसी भी माध्यम से कोर्स का लिंक दिया जाएगा तो आप यहाँ पर अपने कोर्स देखेंगे कि आपने कौन सा कोर्स कितना कर लिया है और जब उस कोर्स को आप कंप्लीट करेंगे तो एक आप्शन आएगा इस सेर्टिफिकेट जनरेट का तो उस पर दिखाएगा कि आप कोर्स कितना हुआ है कितना का बचा है और सटिकर्ट इशू हुआ या नहीं आप इस कर क्लिक करेंगे तो आपको यहां पर दिखाएगा कितने आपके इस सटिकर्ट इशू हो चुके हैं तो उसको आप अपने पास डाउनलोड कर सकते हैं धन्यवाद